बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं poem An Elementary School Classroom In A Slum by Stephen Spender. इस पोएम में पोइट जो है वो हमें झुग्गी झोंपड़ियों में एक स्कूल के क्लासरूम की बहुत ही पैथेटिक कंडीशन जो होती है उसका वर्णन हमारे सामने कर रहे हैं। ये जो स्लम है ये सी शोर से बहुत ही दूर है, नेचुरल सराउंडिंग से बहुत ही दूर है और इन स्लम्स में रहने वाले बच्चों को पूरा भोजन ही नहीं मिल पाता, तो इनका शारीरिक विकास जो है वो भी ढंग से नहीं हो पाया है और वो चका दुनिया की चकाचौंध से बहुत ही दूर हैं, एक नर्क जैसी जगह पर रह रहे हैं और वहीं इनका बचपन शुरू होता है और वहीं पर इनकी ज़िंदगी जो है ख़त्म हो जाती है। और दीवारों पर टंगे हुए नक्शे या महान लोगों की जो फ़ोटोएँ हैं वो इनके लिए मीनिंगलेस है। ये सब पोइट हमें बता रहे हैं इस पोएम में। और साथ ही साथ शिक्षित और सभ्य समाज से अपील भी कर रहे हैं कि उनको इन बच्चों की पढ़ाई में आने वाली रुकावटों को दूर करना चाहिए और उन्हें हरे भरे मैदानों का रास्ता दिखाएं, उनको भी ज़िंदगी में सफल बनने के रास्ते दिखाए जाएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा इस चैनल को, ताकि आपको नई नई पोएम्स जो हैं समय पर मिलती रहे, नोटिफिकेशंस मिलते रहें। Okay, let's start. Our first stanza starts from here. Far, far from gusty waves, these children's faces, like rootless weeds, the hair torn around their pallor. The tall girl with her weighed down head, the paper seeming boy with red eyes, the stunted, unlucky heir of twisted bones, reciting a father's gnarled disease, his lesson from his desk. Okay, uh, now I explain line to line. Gusty means क्या होता है? Stormy, blowing strongly. आप साथ साथ वर्ड मीनिंग भी लिख सकते हैं। गस्टी मीन्स स्टॉर्मी यानी ब्लोइंग स्ट्रांगली, तूफानी हवा जो होती है ना उसे बोलते हैं गस्टी। और रूटलेस क्या होता है? विदाउट रूट, बिना जड़ के। और वीड्स क्या होता है? ये यूजलेस वाइल्ड प्लांट्स होते हैं ना, खरपतवार, वो होती है वीड्स। ओके, और जो जो इसमें टफ वर्ड्स हैं मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ साथ साथ। पैलर मीन्स यहाँ क्या है? पेल फेसेस, मतलब उनके पीले चेहरे जो हैं। अभी हम पोएम जब पढ़ेंगे तब हमें पता चलेगा कि किसके पीले चेहरे जो हैं यहाँ बताए गए हैं हमें। और पेपर सीमिंग मतलब पेपर की तरह पतले पतले दिखाई देने वाले। एयर जो होते हैं वो सक्सेसर्स होते हैं, H E I R, heir जो होते हैं वो सक्सेसर्स यानी कि उत्तराधिकारी। और ट्विस्टेड मतलब डिस्टॉर्टेड, विकृत, जिनकी आकृति जो होती है वो, अ, मतलब बिगड़ी हुई होती है। और रिसाइटिंग तो आपको पता ही है, रीडिंग। एंड नाल्ड मतलब, अ, गांठदार, जो नोटी होती है ना, मतलब K N O T T Y, जो गांठदार कुछ बीमारियां भी होती हैं बॉडी के अंदर, ऐसे सिम्टम्स दिखाई देते हैं कि गांठें बनी हुई होती हैं। तो okay, I will explain line to line this poem.
Far far from gusty waves the children's faces. Far far मतलब कहाँ पर फार, मतलब यह है समुद्र की जो लहरें हैं उनसे ये दूर रहते हैं बच्चे, जिनके चेहरे कैसे हैं, पेल पड़े हुए हैं, लाइक रूटलेस वीड्स, और इस तरह से बिखरे हुए हैं वो जैसे कि जड़हीन पौधे नहीं होते, जो खरपतवार होती है, जो हम खेतों के अंदर हमारी फसलों के बीच में जो वीड्स उगी होती है हम उसको अलग कर करके फेंकते रहते हैं। तो उस तरह से इनके जो हैं बाल वगैरह जो हैं, hair torn around their pallor, मतलब उनके पीले चेहरे पर उनके जो उलझे उलझे से बाल हैं वो इस तरह से बिखरे हुए हैं जैसे खेतों के अंदर अच्छी अच्छी फसलों के बीच में वीड्स होती हैं, खरपतवार होती है ना, वो हमें कितनी बुरी लगती है, उस तरह से इनके चेहरे पर जो बाल हैं ऐसे बिखरे हुए हैं। The tall girl with her weighed down head, ये सीन कहाँ का चल रहा है? उसी स्कूल का सीन चल रहा है जो कि झुग्गी झोंपड़ी के क्षेत्र में बच्चे हैं, उस स्कूल में जा रहे हैं। तो वहाँ पर जो बच्चे हैं उनके चेहरे कैसे हैं, उनकी कंडीशन कैसी है, फिजिकल कंडीशन कैसी है, मेंटल कंडीशन कैसी है, वो जो पोइट हैं वो हमारे साथ में स्टीफन स्पेंडर जो है वो हमारे साथ शेयर कर रहे हैं। आगे देखते हैं, the tall girl with her weighed down head, एक लंबी सी लड़की उदासी से अपना सिर नीचे झुकाए हुए है वो, है ना, अपना सिर नीचे झुका कर बैठी हुई है। The paper seeming boy with rat's eyes, कागज़ की तरह बहुत ही दुबला पतला सा, चूहे जैसी आंखों वाला एक लड़का, है ना, जो the stunned unlucky air of twisted bones, जो बिल्कुल अविकसित सा है, मतलब उसकी जो बॉडी है या जो उसकी बोन्स हैं वो ऑफ ट्विस्टेड हैं, मतलब टेढ़ी मेढ़ी सी हैं, उसका जो है अच्छी तरह से विकास नहीं हो पाया है। Reciting a father's gnarled disease, वो रिसाइट करता रहता है, बोलता रहता है, बताता रहता है खुद के बारे में, क्या कि वो किसका, मतलब अपने फादर के बारे में बताता रहता है कि फादर्स नाल्ड डिजीज़, कि उसके पिता को कोई गांठदार बीमारी है, है ना, तो उसकी वजह से इसका जो है विकास नहीं हो पाया है। फादर में अगर कोई बीमारी होती है तो वो बच्चे में भी आ जाती है, मदर में कोई बीमारी होती है तो बच्चे पे भी उसका असर होता है। तो इसी तरह से वो बता रहा है, मतलब दिख रहा है कि उसका विकास क्यों नहीं हो पाया, उसकी जो बॉडी है, उसकी जो हड्डियां हैं वो टेढ़ी मेढ़ी क्यों दिखाई दे रही हैं, इसी वजह से दिखाई दे रही हैं। His lesson from his desk, और वो अपने डेस्क पर बैठा हुआ अपना पाठ नहीं पढ़ रहा, बल्कि उसका ध्यान कहाँ है, अपने फादर की बीमारी की, अपनी बॉडी की। तो इस तरह से फर्स्ट स्टेंजा में पोएट ने हमारे सामने एक्सप्लेन की है बहुत ही पुअर कंडीशन उस क्लासरूम के बच्चों की, है ना, जिनका विकास सही नहीं हो पाया है और जो नेचुरल सराउंडिंग से दूर रह रहे हैं, सी शोर से दूर रह रहे हैं और उनको अच्छे से भोजन नहीं मिल पाता और वो सिविलाइज्ड लोगों से, सभ्य लोगों से बहुत मतलब दूर रहते हैं, सभ्य लोगों से दूरी बनाकर रहते हैं, सिविलाइज्ड पर्सन जो हैं वो उनके पास नहीं जाते हैं। तो इस तरह से उनकी जो कंडीशन है वो हमारे सामने पोइट जो है वो एक्सप्लेन कर रहे हैं।
At back of the dim class one unnoted sweet and young his eyes live in a dream of squirrel's game in tree room other than this. Dim मतलब फेंटली विजिबल, धुंधला सा होता है ना, कम रोशनी वाला। और अननोटेड नॉट नोटिस्ड, जिस पर ध्यान नहीं गया हो। और स्क्वेरल तो हमने सबने देखी है, चूहे के जैसी होती है ना गिलहरी, जो पेड़ों पर घूमती रहती है, पेड़ों में अपना होम बनाया हुआ होता है, रूम बनाया हुआ होता है इसने, पेड़ों पे रहती है, है ना। ट्री रूम वही होता है जहाँ पर वो place made in a tree, एक पेड़ के अंदर अपना प्लेस बनाया हुआ होता है, उसे बोलते हैं tree room. At back of the dim class, उस कम रोशनी वाली क्लास में पीछे, वन अननोटेड, एक बिना दिखे, मतलब जिस पर किसी का ध्यान नहीं गया है, स्वीट एंड यंग, एक छोटा सा बच्चा है ना, प्यारा सा बच्चा बैठा है। His eyes live in a dream, उसकी आंखों में एक सपना दिखाई देता है, ऑफ स्क्वेरल्स गेम। क्या सपना दिखाई दे रहा है कि उसके इस क्लासरूम के अंदर, है ना, और वहाँ पर उस क्या दिखाई दे रहा है, गिलहरी का एक गेम, उसको ऐसा सपने में दिखाई दे रहा है, मतलब कक्षा में बैठा बैठा वो यही सोचे जा रहा है, उसका ध्यान उधर की तरफ ही जा रहा है। In tree room other than this, किस बात पर ध्यान जा रहा है कि of squirrels game in tree room other than this, कि जो पेड़ पर बना हुआ एक रूम है, है ना, जो गिलहरी ने जो बनाया हुआ है, तो वो उसे देख रहा है कि वो अपने निवास स्थान पर, अपने कमरे पर, अपने रूम पर कितनी आज़ादी से वो खेल रही है। तो वो भी अपने लिए इसी तरह के एक रूम की कल्पना करता कर रहा है, इमेजिन कर रहा है कि इस कमरे से एकदम वो अलग हो, क्योंकि ये जिस कमरे में बैठे ये बच्चा जो पढ़ाई कर रहा है वो बहुत ही डिम है, बहुत ही कम रोशनी है वहाँ पर, और बहुत अच्छी जगह नहीं है बैठने की भी, और ये लोग बहुत मतलब गरीबी में रह रहे हैं। तो ये भी ऐसे ही इमेजिन कर रहा है कि वो भी आज़ादी से अपने एक साफ़ सुथरे कमरे में रहे। तो उसका ध्यान जो है वो पढ़ाई में तो जा नहीं रहा और उसके मन के अंदर इमेजिनेशंस चल रही हैं। On sour cream walls donation Shakespeare's head, cloudless at dawn civilized doom riding all cities, belled flowery Tyrolese valley, open-handed map avoiding the world its world. Sour means unpleasant, जो बिल्कुल हमें अच्छा नहीं लगता। और डोनेशन जो दान में दी गई चीज़ें होती हैं ना डोनेशन में, वो है यहाँ पर। और D A W N dawn means early morning before the sunrise, सूर्य उगने से पहले की जो मॉर्निंग होती है उसे बोलते हैं डान। और सिविलाइज्ड डूम मतलब यहाँ इस पोएम में इसका मतलब है institutions of the civilized world, मतलब एक सभ्य समाज की जो संस्थाएं होती हैं, यहाँ पर इसका मतलब वो है, ठीक है। तो हम इसका एक्सप्लेन करते हैं। On sour cream walls donation Shakespeare's head, कि एक असुहावनी सावर क्रीम वॉल्स जो हमें अच्छी नहीं लगती है क्रीम कलर की दीवारों पर। डोनेशंस दान में दी हुई कुछ चीज़ें जैसे शेक्सपियर्स हेड, शेक्सपियर के हेड की मतलब फेस की तस्वीर जो है वो दीवार पर लगी हुई है, किसी ने दान में दी हुई है, वो उस क्लासरूम के अंदर टंगी हुई है। Cloudless at dawn, civilized dome, reading all cities. तो ये पोइट क्या बताना चाह रहे हैं हमें, उस क्लासरूम का दृश्य हमारे सामने दिखा रहे हैं कि बच्चों की जो क्लासरूम है वो बच्चों को क्यों नहीं अच्छा लग रहा है। वो एक तो वो बिल्कुल मध्यम से कलर का है, क्रीम से कलर का, जैसा नहीं होता गंदा सा कलर है ना, जो हमें अच्छा नहीं लगता, अनप्लेजेंट लगता है। और वहाँ पर दान में दी गई वस्तुएं जैसे कि शेक्सपियर के आ, की फ़ोटो टंगी हुई जिसमें सिर्फ शेक्सपियर का चेहरा दिखाई दे रहा है, है ना, हेड दिखाई दे रहा है। और सुबह सुबह का समय है और आसमान जो है वो भी बिल्कुल साफ है, यानी कि क्लाउडलेस है। और civilized dome reading all cities, और जो सभ्य समाज की संस्थाओं के वो डोम हैं, है ना, जो भी गुंबद हैं या जो भी डोम हैं वो सब शहरों के ऊपर दिखाई देते हैं। Belled flowery Tyrolese valley, open handed map awarding the world its world. और वो टायरोल घाटी जो है, है ना, वहाँ की जो संस्थाएं हैं वो घंटियों के म्यूज़िक से और फूलों से भरी हुई हैं। और संसार के इस मैप को, मतलब उनके वहाँ पर ऐसा मैप टंगा हुआ है उनके क्लासरूम में जिस पर टायरोल घाटी की कुछ संस्थाएं दिखाई जा रही हैं जिनमें घंटियों के संगीत बजते हैं और मतलब संगीत बजता है ना, घंटियों की आवाज़ें आती हैं और फूलों से भरी हुई हैं। तो ये सब क्या है, वहाँ मैप में दिखाया हुआ है जो कि उनके कमरे में लगा हुआ है, है ना। और जो ये टायरोल घाटी जो है ये हिटलर जैसे जो तानाशाही लोग थे ना, उन्होंने अपनी इच्छा अनुसार ये सब चीज़ें बनाई थी और इस संसार के लोगों को जो है उन्होंने ये भेंट दी थी। तो पोइट हम ये बताना चाह रहे हैं कि उनके लिए इन सब चीज़ों की कोई वैल्यू नहीं है, ना तो वहाँ पर लगी हुई शेक्सपियर की चेहरे की फ़ोटो की कोई वैल्यू है और ना ही वहाँ पर मैप लगे हुए जो हैं जिनमें अच्छे अच्छे शहरों की फ़ोटोएँ दिखाई गई हैं, टायरोल घाटी की जो फ़ोटोएँ दिखाई गई हैं, मैप दिखाया गया, तो उन सब चीज़ों का बच्चों के लिए कोई इम्पोर्टेंस नहीं है क्योंकि ये लोग बहुत गरीब हैं और इन लोगों को रोशनी तो पूरी नहीं मिल पा रही है, अच्छे से इनको फीड भी नहीं मिल पा रहा है। And yet for these children, these windows, not this map, their world were all their futures painted with the fog, a narrow street sealed in with a lead sky, far, far from rivers, capes and stars of words. These children, कौन से चिल्ड्रन हैं यहाँ पर? Children in this slum school, गंदी बस्ती वाले स्कूल के ये बच्चे जो हैं इनके बारे में पोइट हमें बता रहे हैं। और fog, F O G, fog means thick mist, कोहरा, धुंध, है ना, इस तरह का जो बाहर उनको उनके नज़रों में तो यही सब है ना, उनके लिए तो सब कुछ फॉग है।
और यहाँ लेड स्काई मतलब एकदम नीला जो, अ, ब्लशी ग्रे स्काई आसमान है उसके लिए आया है यहाँ पर। और केप्स क्या होते हैं? Places of high land sticking out into the sea, जिन्हें हम हिंदी, हिंदी में अंतरीप भी बोलते हैं। And yet for these children these windows not this map their world, where all their futures painted with fog, a narrow street sealed in with a lead sky far far from rivers, capes and stars of words. तो लेकिन जो ये गंदी बस्ती के स्कूल के जो बच्चे हैं, है ना, उनके लिए यह है संसार जो अमीरों का है, विजेताओं का है, तस्वीरों का है, यह संसार उनका अपना नहीं है, है ना। बल्कि जो ये गंदी सी बस्ती में जो ये स्कूल बना हुआ है, इसमें जो ये विंडोज़ हैं, ये जो खिड़कियां हैं, यही उनका अपना संसार है। उनका भविष्य जो है वो धुंध में पुता हुआ है, मतलब फोगी है, धुंधला है, उसमें कुछ भी स्पष्ट नज़र नहीं आ रहा है, यानी कि उसमें अनिश्चितता है, अंधकार से भरा हुआ है। और वे अपने जीवन की एकदम ऐसी संकरी गली में, एकदम तंग सी गली के अंदर, नैरो स्ट्रीट के अंदर हैं, जो कि आगे जाकर बंद कर दी गई है, सील कर दी गई है, जो रास्ता आगे जाकर बंद हो जाता है, यानी कि वो इन गलियों से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। और इसको एक बिल्कुल आसमान ने भी चारों ओर से घेर रखा है, मतलब ये ढके हुए हैं सब तरफ से, ये लोग आगे नहीं बढ़ सकते हैं। और ये बच्चे जो हैं ये नदियों से, अंतरीपों से, केप से, सितारों से, स्टार से, है ना, जैसे इन सभी शब्दों से बहुत ही दूर हैं। मतलब इस, अ, स्टैंजा में पोइट हमें, अ, यह भाव दिखाना चाह रहे हैं कि जिन बच्चों के लिए थोड़ी खुली जगह मिलना ही इतना मुश्किल है, उनके लिए प्रकृति की ये सारी चीज़ें जो है, रिवर्स है, केप्स है, स्टार्स है, तो ये सब चीज़ें जो है उनके लिए अर्थहीन हैं। मतलब इनका जो संसार है वो तो सिर्फ इस गंदी बस्ती की तंग गलियों तक ही सीमित है। Surely Shakespeare is wicked, the map a bad example, with ships and sun and love tempting them to steal, for lies that slyly turn in their cramped holes from fog to endless night. Surely means definitely, निश्चित रूप से। शेक्सपियर is wicked मतलब उन बच्चों के लिए शेक्सपियर का जो पोर्ट्रेट उनकी क्लास में लगा हुआ है वो मीनिंगलेस है। हालांकि शेक्सपियर बहुत ही फेमस और एक ग्रेट ड्रामेटिस्ट थे और उनके इम्पोर्टेंस कभी कम नहीं होगी, लेकिन उन बच्चों के लिए इसकी कोई इम्पोर्टेंस नहीं है। और टेम्पटिंग मतलब लालच देना, किसी को अल्यूरिंग करना, प्रलोभित करना। और क्रैम्प्ड मीन्स नेरो, एकदम संकरी, एकदम तंग जो होती हैं उन्हें बोलते हैं क्रैम्प्ड।
Surely Shakespeare is wicked, the map a bad example with ships and sun and love tempting them to steal, for lives that slyly turn in their cramped holes from fog to endless night. कि निश्चित रूप से डेफिनेटली शेक्सपियर की जो ये पिक्चर है, जो ये तस्वीर है, इन बच्चों के लिए बिल्कुल ही अर्थहीन है, मीनिंगलेस है। और यह मानचित्र जो मैप लगा हुआ है यह भी इनके लिए बिल्कुल ही गलत एग्जाम्पल है कि दुनिया में ऐसा भी होता है। मैप में जो कुछ दर्शाया गया है बहुत ही हरियाली और बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें दिखाई गई हैं, एकदम सभ्य सा समाज दिखाया गया है, तो बच्चों के लिए ये सब मीनिंगलेस है, गलत एग्जाम्पल है बच्चों बच्चों के लिए यह है। और जो ये जहाज, सूरज और एक ऐसी वस्तुएं है ना, जैसे जिनमें प्यार से भरा हुआ संसार दिखाई दे रहा है, ये सब इन बच्चों को चोरी करने के लिए उकसाता है। मतलब इन बच्चों का मन करता है कि हम भी इन सारी चीज़ों को हासिल करें जो हमें इन पिक्चर्स में दिखाई जा रही हैं, यानी कि चोरी करने के लिए टेम्पटिंग कर रही हैं ये वाली पिक्चर्स उनको। और इनका जो जीवन है यह फोगी, आ, मतलब एकदम फोगी मतलब अंधकार में है, है ना, और जो एंडलेस अंधेरा है, अनंत अंधेरे में और धुंधले जीवन में इनका जो जीवन है वो धुंधले रास्तों में, धुंधली गलियों में, अंधेरों में इनका जो जीवन है वो शुरू से लेकर अंत तक चुपके से, चुपचाप इन तंग गलियों से, संकरी गलियों में ही व्यतीत हो जाता है। मतलब endless night, from fog to endless night, मतलब एक ऐसी अंधेरी रातों में उनका जो जीवन है वो धुंधला ही होता है, वहीं से स्टार्ट होता है और धुंधले में ही ख़त्म हो जाता है। इनकी लाइफ में कोई भी रोशनी जो है किसी भी प्रकार की, यानी कि उम्मीद की किरण या रोशनी या इनको कहीं भी आगे सफलता के लिए कोई भी रास्ता जो है वो नहीं मिल पाता है। On their slag heap these children where skins peep through by bones and spectacles of steel, with mended glass like bottle bits on stones, all of their time and space are foggy slum. So bloat their maps with slums as big as doom. Slag means waste material, कबाड़ा, गंदगी, है ना। हीप क्या होता है? पाइल्स, ढेर। और पीप्ड थ्रू मतलब उसमें से झांकना, यानी कि उसमें से झांक रहा होता है। और स्पेक्टाकल्स ये तो आई ग्लासेस होते हैं, हमें पता ही है। बिट्स क्या होता है? Pieces. And slum dirty settlements और ड्वेलिंग, है ना, गंदी बस्तियां जो होती हैं उन्हें हम स्लम बोलते हैं। और ब्लोट क्या होता है? एक ब्लेमिश, कलंक जिसे हम बोलते हैं ब्लोट। और डूम क्या होता है? नर्क, बर्बादी। करते हैं हम इसके line to line explanation. On their slag heap the children wear skins peep through by bones and spectacles of steel with mended glass.
गंदगी के ढेरों पर बैठे हुए इन बच्चों की जो त्वचा है, स्किन है, उसमें से इनकी हड्डियाँ झांक रही हैं। मतलब इनकी स्किन में से इनकी हड्डियाँ तक भी नज़र आ रही हैं और ये जोड़े हुए, मरम्मत किए हुए, मेंडेड किए हुए शीशों वाले जो स्टील के चश्मे पहने हुए ऐसे लगते हैं जैसे कि like bottle bits on stones, जैसे कि पत्थरों पर बोतलों के टूटे हुए टुकड़े हों। इस तरह से इनके चेहरे पर जो चश्मे लगे हुए हैं वो इस तरह से लग रहे हैं, बॉटल बिट्स ऑन स्टोन्स की तरह से। All of their time and space are foggy slurred. और इनका जो सारा टाइम है, सारा जो समय है और जो स्थान है वो इस नर्क जैसी गंदी बस्ती में ही बीत जाता है। So blot their maps with slums as big as doom, है ना। ये गंदी जो बस्तियां हैं ये इन बच्चों के लिए जीता जागता डूम है, नरक है, जीता जागता नरक है ये बस्ती इन बच्चों के लिए। और एक सभ्य मानचित्र पर एक यह कलंक है और जिस अमीर और बड़े लोगों ने इसको बनाया है मतलब उनके लिए यह कलंक है। यानी कि यह जो बस्ती है, इस झुग्गी झोंपड़ी में रहने वाले बच्चों का जो एरिया है, यह एरिया उन मानचित्रों पर कलंक है जिन्हें अमीरों ने बनाया है। एक ऐसे अच्छे अच्छे मानचित्र बने हुए हैं ना, लेकिन उन पर यह जो है यह एक दुर्भावना की बात है, दुर्भाग्य की बात है, एक ब्लोट की बात है कि ऐसे ऐसे बस्तियां भी अभी तक हमारे सामने हैं। Unless governor, inspector, visitor, this map becomes their window and these windows that shut upon their lives like catacombs break, oh break open till they break the town. Governor means government, जिसने आ, ये स्कूल जो है ओपन किए हैं, है ना, जो झुग्गी झोंपड़ी के स्कूल खोलती है उस गवर्नर को यहाँ पर इंडिकेट कर रहे हैं। और इंस्पेक्टर्स जो इंस्पेक्शंस करने के लिए इन स्कूलों में आते हैं, और विजिटर्स, ये जो विजिटर्स जो होते हैं ये ग्रेट पर्सनैलिटीज़ होती हैं जो इन स्कूलों को देखने के लिए आते हैं, उन सभी को संबोधित करते हुए पोइट जो है हमें कुछ कहना चाह रहे हैं। और कैटाकॉम क्या होता है? अंडरग्राउंड ग्रेव्स, है ना, ज़मीन के नीचे की जो कब्रें बनी होती है, तहखाने जो बने होते हैं वो होते हैं कैटाकॉम्स। तो देखते हैं यहाँ पोइट हमें क्या एक्सप्लेन कर रहे हैं। Unless governor, inspector, visitor, this map becomes their window and these windows that shut upon their lives like catacombs. कि सरकार, गवर्नमेंट जो झुग्गी झोंपड़ियों के स्कूलों को खोलती है और जो इंस्पेक्शंस करने के लिए निरीक्षक जो लोग आते हैं झुग्गी झोंपड़ियों में, और वो ग्रेट पर्सनैलिटीज़ जो स्कूलों को देखने के लिए आते हैं, उनसे जो पोइट हैं अपील कर रहे हैं प्रार्थना कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि वो क्या करें कि इस जो यह मैप है, है ना, यह जो झुग्गी झोंपड़ियों वाला मैप हमें दिखाई दे रहा है, इसको संसार को देखने की खिड़की बना दे। मतलब इनको भी बाहर का संसार दिखना चाहिए, ये भी बाहर झांक सकें, सिर्फ इन झुग्गी झोंपड़ियों में ही नहीं रहें। तो वो सब मिलकर यह काम करें। पोइट उन्हें अपील कर रहे हैं that shut upon their lives like catacombs, है ना, कि वो भी इस कब्र से निकलकर बाहर की तरफ देखें। Break oh break open till they break the town word mean break oh break open till they break the town, मतलब इसको आप बंद कर दो, तोड़ दो इन दीवारों को, इन झुग्गी झोंपड़ियों की दीवारों को तोड़ दो और इनको खुले संसार में आने दो, इनको भी आ, मतलब ये दुनिया जो है ये देखने दो। पोइट ये अपील कर रहे हैं। And show the children to green fields and make their world run azure on gold sands and let their tongues run naked into books the white and green leaves open history there whose language is the sun. तो पोइट हमें यहाँ पर क्या समझाना चाह रहे हैं कि इस स्कूल के मैनेजमेंट से जो भी जुड़े हुए व्यक्ति हैं, है ना, चाहे वो इंस्पेक्टर हों, चाहे वो गवर्नमेंट हो, उन सबसे वो अपील कर रहे हैं कि इन बच्चों को झुग्गी झोंपड़ियों के गंदे एनवायरनमेंट से बाहर खुली हवा में सांस लेने के लिए बाहर निकालने में हेल्प करें, सहयोग करें और इनको भी हरे भरे खेत जो हैं देखने दें। Run azure on gold sands, इनको भी दौड़ने दो हरे भरे खेतों के अंदर, इनको भी उन ज़मीन को देखने दो, नेचुरल सराउंडिंग्स में जाने दो और वो भी इस स्वच्छ आकाश के नीचे सुनहरे रेत पर दौड़ने में मतलब सक्षम हों, उनको हम सहयोग करें ताकि वो भी इस संसार में अपना स्थान बना सकें, एक नर्क से जो है वो निकल सकें और आज़ादी से, है ना, फ्रीडमली, फ्रीली उनको जो बुक्स पढ़ने का भी मौका प्रदान किया जाए। और पोइट ये कहना चाह रहे हैं हमें लास्ट में कि वो व्यक्ति ही इतिहास रचते हैं जिनकी भाषा में, जिनकी लैंग्वेज में is the सन, मतलब सूर्य की गर्मी हो, शक्ति हो, ताकत हो, यानी कि ज्ञान हो, वही इस हिस्ट्री को, दुनिया की हिस्ट्री को जो है वो बदल सकते हैं। तो इन बच्चों को भी उस सूर्य की गर्मी, सूर्य जैसा तेज़ प्राप्त करने दो, उनको प्राप्त करने में आप सहयोग करो, जो भी गवर्नमेंट है या इंस्पेक्टर्स हैं, जो भी इनके स्कूल से जुड़े हुए अधिकारी हैं। तो पोइट जो है हमें इस पोएम में यही बता रहे हैं कि एक Elementary स्कूल जो झुग्गी झोंपड़ियों में बना हुआ है उसके बच्चों की कंडीशन है और उसे हम सुधारें। तो ओके, thank you.